हेलो दोस्तों, S.k electronics work में आपका स्वागत है। दोस्तों कैसे हैं आप सभी? आशा करते हैं आप बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों आप अच्छे ही रहोगे। दोस्तों क्या होता है, जो बैंड वाली Resistance होती है इनको दोस्तों क्या होता है, इनका कलर कोड निकालते हैं हम और आसानी से इनका आ, मतलब कलर कोड निकाल करके उससे हमारी वैल्यू का कैलकुलेशन हो जाता है और साइज से इसका वाटेज का पता लग जाता है। लेकिन किसी सेट मतलब जैसी हमारी Resistance पे इन पे वाटेज भी ohms भी लिखा होता है, काफ़ी बार कन्फ्यूज़न हो जाती है कि ये कितने सही तरीके से ये नहीं पता लग पाता है कि ये कितने वाट की और कितने ohms की है। मतलब इसमें भी एक दिक्कत आ जाती है। ये जो ई का मतलब होता है इसमें वैसे तो ohms होता है, बहुत से दोस्तों कुछ गलत वैल्यू निकालते हैं इसका। अब ये कहोगे कि हम पे तो आता है दोस्तों, इसमें भी आपको एक छोटी सी कन्फ्यूज़न हो गई, वो चीज़ दूर हो जाएगी। बेशक आप कितने भी पुराने मैकेनिक हो और कितने भी नए क्यों ना हो, आप अगर ये वीडियो देखोगे कुछ ना कुछ आप नया सीख के जाओगे। हो सके तो एक दो परसेंट मैकेनिक को ये बात पता भी होगी, पर फिर भी मैं आपको बताना चाहता हूँ क्योंकि जो हमारे चैनल पे जुड़े हैं दोस्तों नए मैकेनिक भी हैं पुराने मैकेनिक हैं। अब आप ये बताइए, देखिए इस Resistance में इस Resistance में आपको डिफरेंस क्या दिख रहा है। बस ये दस वाट है, ये पाँच वाट है, और मतलब ये आपको पाँच ओम में लग रही होगी और ये ज़ीरो पॉइंट फाइव ओम में लग रही होगी। लेकिन दोस्तों ऐसा नहीं है, ये आपकी बिल्कुल बात गलत है। वो कैसे, मैं अभी यही चीज़ समझाऊंगा आपको। देखिए यहाँ साफ साफ लिखा है ज़ीरो पॉइंट फाइव ओम दस वाट, यहाँ लिखा है ई फाइव, यानी कि एक तरह से अगर कोई समझेगा तो पाँच ओम और पाँच वाट। तो ये दोस्तों आपकी कहना गलत है। तो मैं यही चीज़ आपको समझाने वाला हूँ कैसे। मतलब अब देखिए इस पर भी लिखा है, यहाँ पे यहाँ लिखा है तीन सौ पचास ई फाइव वाट, तो ये तो सही है, तीन सौ पचास ohms है। इसी तरह से यहाँ पे देखिए ये लिखा है, इस पर तो सही लिख रहा है दो सौ बीस ई ohms, ई मतलब ई बराबर ohms हो गया और हमारा फाइव वाट। अब इस पर दोस्तों एफ इक्कीस लिखा है, इस पर ए इक्कीस लिखा है, इस चीज़ को छोड़ दीजिए। ये दोस्तों इसकी आ, मतलब ऐसे जैसा बैच बनाते हैं हम, वो क्या, क्या आपने देखा होगा कभी ट्रांजिस्टर होता है, मॉसफेट होता है, उसके कोने में नंबर लिखा होता है, वो अपनी कंपनी होता है, उस चीज़ को छोड़ दीजिए। ऊपर होते हैं ये दो। अब मैं आपको यही चीज़ समझाता हूँ, बहुत छोटी सी है, आप समझ जाओगे तो काम ख़त्म, कोई दिक्कत आने वाली नहीं है। देखिए Resistance की वैल्यू ये ई बराबर तो होती है दोस्तों हमारे इसमें O H M S ohms, यानी जितनी भी इसकी वैल्यू होगी। अब इसका साइज डब्लू बराबर वाट, यानी कि कितने झेल सकती है इसमें, मतलब इसका पावर कितनी है, मतलब कितने वाट झेल सकती है, एक वाट, दो वाट, तीन वाट, ये साइज से भी होता है, किसी पे लिखा होता है। लेकिन बहुत से क्या होता है, किसी में आपने देखा होगा ई तैंतीस और फिर लिखा होता है फाइव वाट, तो इसे आप क्या बोलोगे, आप समझोगे कि ये तैंतीस ओम की है और फाइव वाट है, तो ये आपका मानना गलत है। ये क्या है ई, अगर दोस्तों ये हमारा लिख रहा है इस तरह से पंद्रह लिखा हुआ है, पंद्रह मान लीजिए, अगर ई इधर आ रहा है तो समझ जाइए पॉइंट में है, तो पॉइंट पंद्रह वाट के, पंद्रह ओम के, सॉरी पॉइंट पंद्रह ओम, ओ एच एम ठीक है, पंद्रह ओम। अगर यही पंद्रह और यही ई इधर चला जाए, ई ये इधर आ जाए, बाकी पंद्रह इधर रहे तो ये पंद्रह ohms अब होएगी, ये पॉइंट पंद्रह है। अगर आपका ई दोस्तों इधर यानी कि लेफ्ट साइड आ रहा है और तो दोस्तों आपके पॉइंट्स में होगी, अगर राइट साइड है तो दोस्तों आपका वो वाटेज में मतलब जो रियल वाटेज होंगे वही मतलब लिखा होगा। देखिए जैसे कि यहाँ पे मैं अभी दिखाना चाहता हूँ, ये देखिए यहाँ पे साफ साफ लिखा है ई फाइव यानी कि point five ohms five watt में, और यहाँ पे लिखा है 220 ओम, ये हमारा ई इधर की तरफ आ रहा है सीधा हाथ की तरफ यानी कि राइट साइड, और यहाँ पे हमारा दोस्तों कहाँ आ रहा है ये लेफ्ट साइड, तो लेफ्ट साइड में पॉइंट फाइव ओम की है। तो इस तरह से दोस्तों ये चीज़ पता लगाई जाती है। इस तरह से लिखा है किसी में ई फाइव फाइव वाट, तो ये पॉइंट फाइव है, तो पॉइंट फाइव ई यहाँ से अगर इधर की तरफ है तो पॉइंट में माना जाएगा, इधर की तरफ है तो रियल जो वाटेज लिखोगे वही माना जाएगा। जैसे यहाँ पे इस पे लिखा है, देखिए इस पे लिखा है साफ साफ one E five watt, one E, तो एक ohms में है। अगर दोस्तों इस तरह से भी होता है जीरो पॉइंट पचपन ई, तो दोस्तों इधर तो ये ohms में है, इसमें तो साफ साफ लिखा हुआ है, लेकिन किसी में ई पचपन फाइव वाट इस तरह से होगा, तो इसका मतलब पॉइंट पचपन ohms मतलब एक का भी आधा। तो इस तरह से दोस्तों इसका कैलकुलेशन होता है। अगर लेफ्ट साइड में है तो पॉइंट में आएगा, राइट साइड में है तो जो उस पर वैल्यू लिखी है वो वही करेक्ट है। तो इसमें किसी किसी में जो कंपनी के एम्पलीफायर होते हैं उसमें थोड़ा सा इसी तरह से दिया जाता है, ई को लेफ्ट साइड में रखा जाता है, उसके आगे वैल्यू लिखी होती है, जो उससे वैल्यू लिखी होती है दोस्तों उससे पहले फिर पॉइंट लगा दिया जाता है, वो इतने में चलती है। सौ, सौ में उस पर ऐसा बना जाता है तो दोस्तों जैसे सौ बैठा दिया तब हमारा आगे की तरफ आएगा। अगर सौ ओम से नीचे नीचे है तो दोस्तों लेफ्ट साइड में आया तो पॉइंट में बन जाता है, मतलब टोटल सौ ohms बन जाएंगे तभी दोस्तों आगे जाएगा, वो इस तरह से लगा दिया जाता है। तो ये दोस्तों ये छोटी सी बात आपसे समझने की थी। पॉइंट अगर आपका ई हमारा लेफ्ट साइड है तो पॉइंट में लगेगा, राइट साइड है तो रियल में जो वाट होंगे वही होगा। तो ये चीज़ है दोस्तों मैंने जो आपको समझाई है, ये शायद बहुत से मैकेनिक को पता भी होगी, बहुत से को नहीं पता होगी। तो आपको ये वीडियो छोटी सी इन्फॉर्मेशन कैसी लगे मैं कमेंट में जरूर बता देना। वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, अपने दोस्तों में शेयर करना। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम। दोस्तों आपका दिन शुभ हो, आप सभी अच्छे रहें, बहुत खुश रहें।